हलो सोमिश, जब मैं तुपर टीन टिक टे भेज रहा हूं, आज आत की, कल सुपर मुझे जैपुरों में लोग तो भईया छे गंटे की थकान बारे सफर के बाद जब हम गुलावी नगरी यानि पिंक सिंटी पहुँचे तो हमारा स्वागत कुछ इस तरह हुआ और फिर गर्मा गर्म नास्ते के साथ हॉस्टल कार्वा ने हमारी खातिरदारी कुछ इस तरह की तो जैसा कि आपने देखा कि आज का सन्राइज बड़ा ही मतलब ध्irieक के घार था तो हम लोग और पहुप करते हैं कि संसेट भी थमा के दार ही मिले अभी फिलाल तो हम प्तरिका गेट पर जा रहे हैं तो पसम यथ देखते कंगे शर्या तो पातृग 25 है तो हम लोग पत्रिका गेट आचुके हैं और देखते हैं क्या होता है हम आज तो बहुत जादा भी लग रही है तो अभी हम लसी पीने के लिए जा रहे हैं देखते हैं हमारे गाइड जी हमें कहा ले जाएं के कौन सी मीठी लसी है जो हमें मिलेगी अभी तो चलिए चलते हैं तो बैया दोपैर होते ही हम ओल जैपूर की एक पुरानी हवेली की तरफ चल पड़े ताकि उसके रूफटॉप से हम काई पोचे चिल्ला सकें मुझे याद है जिस रफटार से सूरज डूब रहा था ठीक उसी रफटार से हम नहारगड फोर्ट की तरफ बढ़ने लगें मेरा मतलब है तेजी से और वहां से नजारे कुछ ऐसे था तो भाईया 24 गंटे की भागदौड के बाद हमने अगले दिन हॉस्टल में ही आराम फर्माना सही समझा तो भाईया जी ठकान भरे दिन के बाद रात को रूफटॉप पे जैपूर की ठंड में अगर बॉनफायर मिल जाए तो आपके ट्रिप के चार चांद लग जाते हैं और इसी तरह हमारे सफरकान स्वादिश लेक्पीस के साथ हुआ तो भाईया ये व्लॉग एडिट करते करते सुबह के साड़े चार बज गए बाकी आशा है आपको व्लॉग पसंद आया होगा और हम इंस्टाग्राम पे रेगुलर हैं कंटेंट अप्लोड करते रहते हैं तो वहां फॉलो कर लीजेगा अच्छा लगता है बाकी कमेंट से व्लॉगों के व्लॉग देखना चाहेंगे चलिए मिलते हैं अगले व्लॉग के तो खेंज मिले ने खेंज दिखाएं वो तेरी फ्रैंस